ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं मिथुन नाशी वालू हो जाओ सावधान क्योंकि अब 14 अपरेल से 28 अपरेल याने कि इन 15 दिनों में भयंकर क्रोध में हैं शूरेदेव अब इन 15 दिनों में हर कम पो मचने वाला हैं श्वे रहते जान लो आज किस वीडियो में हम बात करेंगे 14 अपरेल से 28 अपरेल याने कि इन 15 दिनों के आपके राशी के महाराशी फल के बारे में कि किस प्रकार इन पंदरे दिनों का समय आपकी राशी वालों के लिए भगवान शुर्य देप की किरपासे रहेगा वैसे बता दें यह समय आपके लिए उतार चड़ाव वाला रह सकता है इसलिए समय रहते आप जान ले चौदा अप्रेल से 28 अप्रेल टक करें शंपोर श्टीक रासी पल गरेन-कशत्रों के साथ चिस प्रकार इस समय रहेगा इस समय में आपको किनकी जीजों से फायदा होगा किनकी जीजों से साथदां र Έना होगा आपकी लव लाइप कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनेश वैपार्क कैसा रहेगा स्वास्त कैसा रहेगा पंदरा दिनों का शंपूर्ण शटीक रास्वाल इस वीडियो के मादम से बताएंगे शुरू सेंटर तक वीडियो पूरा दे के बहुती महत बपूर वीडियो है वीडियो का आगे शुरू करें सबसे पहले तो वीडियो को लाइक करना जैश शुरे देव कमेंट्स भोक्स में जरूर लिखना तो चलिए 14 अप्रेल से 20 अप्रेल यानिकिन 15 दिनों का समय किस प्रकार रहेगा आपकी राशी वालों के लिए कैसा रहेगा यह समय 15 दिनों का चलिए शुरू करते हैं दोस्तों यह समय आर्थिक पक्ष पहले से अधिक शक्षम और मजबूत इस्तिती में रहेगा कुछ समय से चल रही चिंताओं से अब आपको राहत मिलेगी परिवार के लोगों की हर छोटी मोटी जरूरते पूरी करने में आपको आनंद आएगा अचानक ही किसी पुराने मित्र या परिचित से मुलकात खुसी आपको प्रदान करेगी दोस्तों साति सात यह समय भग्य उन्नती के सुब अफशर बन रहे हैं जो काम पिछले काफी समय से रुका हुआ या फिर अठका हुआ था उसके अब पूरा होने का समय आ गया है जार्तियों की पृतियोगी परिक्षाओं का परिणाम उनके पक्ष में आएगा आवश्चकता है तो सिर्फ पहले से जादा मेहनत करने की किसी रिष्टेदार या मित्र द्वारा कोई महत्पपूर्ण सूचना भी आपको मिल सकती है जो आपके लिए लाबदायक साबित हो बुजर्गों के आशिरवाद वे किरपा से घर में खुस नुमा वातावरन रहेगा आप अपनी किसी कमजोरी पर विजे पाने के लिए भी परत्न सील रहेंगे दोस्तों साथ साथ पिछले काफी समय से जो काम आपके रुके हुए या फिर अठके हुए थे वे अब आपके अल्प पिरियास से ही पूरे होनी की संभवना है किसी रिष्टेदार से संबंदित कोई समचा सुनने को आपको मिल सकता है भाईयों से बटवारे संबंदित विवाद का निप्टारा आपसी सहमती वे किसी की माद्यमता से आसानी से हल हो जाएगा राजनितिक तता पूर्ण लोगों से लाबदायक आपके संपर्क बनेंगे आप अपनी बुद्धिमता वे होस्यारी से अधिकतर काम निप्टाने में यह समय सक्षम रहेंगे दोस्तों साति सात यह समय कुछ लोग आपकी आलोचनावे निंदा कर सकते हैं ऐसी नकार अत्मक प्रवर्ति के से दूरी आपको बनाकर रखने की आवश सकता है खर्चों की अधित्ता रहेगी जिससे आपका बजट भी बिगड़ सकता है भायों के साथ संबंध मधुर बनाकर रखने में आपका विशेश योगदान रहेगा दोस्तों यह समय आप अपने क्रोध वे आवेस को काबू मे रखना आपके लिए आवशक हैं कई बार जल्दबाजी वे अति उत्सा में बनाया हुआ खेली भी बिगड़ सकता है जिसकी वज़े से परिवारिक शुक्षांती भी प्रभावित हो सकती हैं संतान का जिद्दी वे अडियल रविया आपको चिंता में डाल सकता है दोस्तो साथ साथ यह समय आप अपनी भावनाओं पर कंट्रोल रखें क्योंकि कोई आपको भावनात्मक रूप से बेवकूप भी बना सकता है व्यर्थ के कारों में धन खर्च होने के भी योग बन रहे हैं इसलिए अपने खर्चों पर आपको नियंतर रखने की आवशक्ता है साथ साथ दोस्तो यह समय विद्ध्यार्तियों को अपनी पढ़ाई पर अधिक ध्यान देने की आवशक्ता है साथ ही फिजूल खर्चों में भी आप कटोती करें क्रोध वे उत्तेजना पर आपको जरूर नियंतर रखने की आवशक्ता है अन्यथा किसी के साथ आपके संब बंदी भी खराब हो सकते हैं दोस्तो साथ साथ अपनी भावुकता और उदारता जैसी कमजोरी पर विजय प्राप्त करना आपके लिए अति आवशक है क्योंकि इसकी वज़े से कुछ लोग आपका फायदा भी उठा लेते हैं सोशल मीडिया और व्यर्थ के मित्रों से बात अगर आपके लव लाइफ की करें तो यह समय परिवारिक वातावरण शुखद रहेगा प्रेम प्रसंग में पढ़कर अपने केरियर के साथ कोई समझोता आप ना करें दोस्तो साथी साथ यह समय पती पतनी के आपसी तालमेल और समाजस में कुछ कमी रह सकती हैं इसल यह कुछ समय परिवार के साथ बैठकर समय वैतीत करना माहुल को बहुती शामान ने बना देगा दोस्तो साथी साथ पती पतनी के मध्यें यदि कोई विवाद चल रहा है तो उसका अब हल निकलेगा तथा घर का वातावरण खुसनुमा हो जाएगा प्रेम प्रसंग में प इसी बच्चे की किलकारी संबन्दित सुब सूचना मिलने से परिवार में यह समय खुसनुमा वातावरण रहेगा और परिवार प्रसंग पूर्ण रहेगा दोस्तो बात अगर आपके व्यवसाय और केरियर की करें तो यह समय व्यपार व्यकामकाज में कुछ थोसवे महत पूर्ण आप निर्ने लेंगे जो कि आपके लिए बहुत अधिक फायदेबंद सावित होंगे आर्थिक इस्तितियां पहले से अधिक मजबूत होंगे नौकरी में किसी प्रकार की गल्ती होने से अधिक कारियों के शमक्ष जबाब देही आपको करनी पड़ सकती है दोस्तों साति सात कारोबार में कड़ी मेहनत और परिश्रम की आपको आवशकता है कार्य विस्तार संबंदी योजनाएं कार्य रूप में पढ़नित होंगी एक बार उस योजना का उन्हें परिक्षण आप जरूर करें नौकरी में हलकी फुलकी परिशानी आएंगी परन्तु आप वैविवेक से सभी परिशानियों का हल बहुती सांति पूर्ण ढंग से निकाल लेंगे साति सात कार्य छित्र में विस्तार के लिए कुछ योजनाओं पर विचार होगा यह समय मार्केटिंग संबंदी कारों पर अधिक आपको ध्यान देने की आवशकता है किसी बड़े अ राजनितिग से आपकी मुलाकात बहुत फायदेबंद साबित होगी नोकरी पेशा लोगों की दिन चरिया बहुत अधिक व्यस्त रहेगी दोस्तों साति सात यह समय वैपार में विस्तार संबंदी जो योजना पिछले काफी समय से चल रही थी उसके क्रिया निवंत करने का समय आ गया है सेल टेक्स जी अश्टी आदी से जुड़े काम आप जल्द ही पूरा कर लेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा प्रैवेट नोकरी में लक्षे को प्राप्त करने का आपके ऊपर समय दबाब भी रहेगा दोस्तों साति साति यह समय कामकाज को पूरी जाम दें अन्यथा आपका ओडर भी कैंसिल हो सकता है और पैसे भी फस सकते हैं सरकारी नोकरी में किसी प्रकार की उल्जने उत्पन हो सकती हैं इसलिए व्यर्थ किसी के काम में हस्त छेप आप ना करें दोस्तों साति सात व्यपार में कोई भी नया निवेश करने से पहले उसकी अच्छी तरह से जांच परताल आप अवश्य करें किसी की चिकनी चुपडी बातों में आकर आप अपना अहित कर बैठेंगे नोकरी में छोटी मोटी समस्य आ सकती हैं परंतु बॉस और वरिष्ट अधिकारियों का सयोग आपको तानाव मुक्त रखेगा दोस्तों नोकरी पेशा लोगों के लिए यह समय मिला जुला रहने वाला है दोस्तों बात अगर आपके स्वास्थ की करें तो यह समय शारारिक कमजोरी तथा हड्डियों में दर्द जैसी समस्याएं रह सकती हैं वर्तमान माहुल से अपना आपको बचाव रखने की आवश्यक्ता है स्वास्थ आपका ठीक रहेगा परन्तु खानपान तता दिन्चरिया को विवस्थित रखना आपके लिए अति आवश्यक्त हैं साति सात वायू विकार वे पेट से संबंदित दिक्कतें रह सकती हैं जादा गरिष्ट और तेलिये भोजन खाने से आप परेज करें किसी भी प्रकार की बुरी आदत वे बुरी संगती से आप दूर रहें इसी वज़े से आपका इम्मून सिस्टम भी कमजूर हो सकता है दोस्तों अपने स्वास्थ को और भी अच्छा रखने के लिए आप नियमित योग और प्रण्याम का सहरा लें जो आपके स्वास्थ के लिए ब